नमस्कार आपका अपना चैनल आरवी नई कहानिया में फिर से एक बार स्वागत है आज हम सुनेगे तुलसी विवाह की पौरानिक कथा। एक बार शिव ने अपने तेज को समुद्र में फैंक दिया था। उससे एक महाते जस्वी बालक ने जन्म लिया। यह बालक आगे चलकर जलंधर के नाम से पराक्रमी दैत्यराजा बना। इसकी राजधानी का नाम जलंधर नगरी था। दैत्यराज कालनेमी की कन्या व्रिंदा का विवाह जलंधर से हुआ। जलंधर महाराक्षस था, अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लक्ष्मी को पाने की कामना से युद्ध किया, परंतू समुद्र से ही उत्पन होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रुप में स्वीकार किया। वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलाश परवत पर गया। भगवान देवाधि देव शिव का ही रूप धर कर माता पार्वती के समीत गया, परंतु मा ने अपने योगबल से उसे तुरंत पहचान लिया तथा वहां से अंतरध्यान हो गई। देवी पार्वती ने कृध होकर सारा वृतांत भगवान विश्नु को सुनाया। जलंधर की पत्नी वृंदा अत्यंत पतिवरतास्त्री थी। उसी के पतिवरत धर्म की शक्ती से जलंधर न तो मारा जाता था और नहीं पराजित होता था। इसलिए जलंधर का नाश करने क लिए वृंदा के पतिवरत धर्म को भंग करना बहुत आवश्यक था। इसी कारण भगवान विश्नु रिशी का वेश धारन करवन में जापहंचे जहां वृंदा अकेली ब्रह्मन कर रही थी। भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे जिन्हें देखकर वृंदा भयभीत हो गई। रिशी ने वृंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया। उनकी शक्ती देखकर वृंदा ने कैलाश परवत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पती जलंधर के बारे में पूछा। रिशी ने अपने माया जाल से दो वानर प्रकट जलंधर का सेर्था तथा दूसरे के हाथ में धर्ड। अपने पती की ये दशा देखकर वृंदा मूर्चित होकर गिर पड़ी। होश में आने पर उन्होंने रिशी रूपी भगवान से बिनती की कि वो उसके पती को जीवित करें। भगवान ने अपनी माया से पुन जलं ब्रिंदा पतिवरता का व्यवहार करने लगी, जिससे उसका सतीत्व भंग हो गया। ऐसा होते ही ब्रिंदा का पती जलंधर युद्ध में हार गया। इस सारी लीला का जब ब्रिंदा को पता चला, तो उसने कृध होकर भगवान विश्नु को रदहीन शिला होने का और शालिग्राम पत्थर बन गए। स्रिष्टी के पालन करता के पत्थर बन जाने से ब्रह्मांड में असंतुलन की स्थिती हो गई। ये देखकर सभी देवी देवताओं ने व्रिंदा से प्रार्थना की वो भगवान विश्नु को श्राप मुक्त कर दे। वुरिंदा न तुम अपने सतीत्व के कारण मुझे लक्षमी से भी अधिक प्रिया हो गई हो। अब तुम तोलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी। तब से हर साल कार्तिक महीने के देव उठावनी एकादशी का दिन तोलसी विवाह के रूप में मनाया जाता है। जो मनुष्य भी म भूमी जलंधर नाम से विख्यात है। सती वरिंदा का मंदिर मोहला कोट किशिंचंद में स्थित है। कहते हैं कि इस स्थान पर एक प्राचीन गुफा भी थी जो सीधी हरिद्वार तक जाती थी। सच्छे मन से 40 दिन तक सती वरिंदा देवी के मंदिर में पूजा करने से सभी मनुरत पूर्ण होते हैं। जिस घर में तोलसी होती हैं, वहां यम के दूत भी असमय नहीं जा सकते। मृत्यू के समय जिसके प्राण मंजरी रहे तोलसी और गंगा जल मुख में रख कर निकल जाते हैं, वो पापों से मुख्थ होकर वैकुर्ध धाम को प्राप्थ ह होता है। जो मनुष्य तोलसी वा आउंगलों की छाया में अपने पित्रों का श्राध करता है, उसके पितर मुख्ष को प्राप्थ हो जाते हैं। उम्मीद करती हूँ, आपको या तोलसी विवाह की पौरानिक कथा अच्छी लगी हो, धन्यवाद।